Hey guys, this is Prashant and you are watching New Indian Era. तो ये chapter 6 है Refraction of light और ये इसका पार्ट 5 है। तो सब्सक्राइब कर दीजिए हमारे YouTube channel New Indian Era को और इसे शेयर करना बिल्कुल ही मत भूलेगा। तो फ्रेंड्स, इसके पहले का पार्ट 4 उसे ज़रूर वॉच कर लीजिए, नहीं तो आप लोग को समझने में कुछ प्रॉब्लम आ सकती है। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। ये है chapter 6 Refraction of light और ये Science part 1 का है ना। ओके, तो including all topics with basic, basic concepts, ये सब कुछ हम लोग सीखने वाले हैं। मैं हूँ Prashant and you are watching New Indian Era. ठीक है, तो चलते हैं अपनी नेक्स्ट वाली स्लाइड में। थोड़ा सा हम लोग रिवीजन कर लेते हैं। तो रिवीजन के नाम पर इसके पहले हम लोग ने क्या किया था कि हम लोग ने इसके पहले mirage, उसके पहले के पहले वाले पार्ट में देखा था, mirage देखा था। फिर mirage के बाद इसके पहले हम लोग ने क्या देखा कि जो प्लानट है ट्विंकल करते हैं क्या, उसका रीजन समझा, और अपरेंट पोजीशन ऑफ प्लैनेट्स कि जो स्टार्स हैं, प्लैनेट्स हैं, सन, ये जो भी जितने भी प्लैनेट्स हैं अर्थ के अलावा, क्योंकि हम लोग तो खुद ही अर्थ में रहते हैं तो अर्थ से ही सारे प्लैनेट देखेंगे ना। तो इसके लिए जितने भी अलग-अलग प्लैनेट्स हैं तो क्या वो प्लैनेट उनकी वो रियल पोजीशन होती है, तो अगर होती है या नहीं होती है, यही सब कुछ हम लोग ने इसके पहले वाले वीडियो में देखा था। और नहीं होती है तो क्यों नहीं होती है, और होती है तो क्यों होती है, ये सब कुछ हम लोग ने इसके पहले समझा था। ठीक है, तो अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट वाले पार्ट में, जिसमें सबसे इजीएस्ट पार्ट यानी डिस्पर्शन ऑफ लाइट, जिसने इसकी मीनिंग समझ ली, समझ लो उसका मतलब उसने बहुत अच्छे से सब कुछ समझ लिया, और बहुत ही अच्छी बात है। यही एक रीजन है रेनबो क्रिएट होने का। अगर डिस्पर्शन ऑफ लाइट नहीं हुआ तो क-, कभी भी लाइफ में, कभी भी इतने बड़े एनवायरनमेंट में कभी भी रेनबो क्रिएट, इंद्रधनुष क्रिएट नहीं होगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये कैसे क्रिएट होता है, तो उसके लिए सबसे पहले हमें ये लॉ समझना पड़ेगा, डिस्पर्शन ऑफ लाइट। तो जिसको ये समझ गया तो वो समझ लो बहुत ही मतलब इंपॉर्टेंट है। और ये जो मैंने थोड़ा सा लिखा ये थोड़ा एडिशनल इन्फॉर्मेशन है और जो टेक्स्ट बुक में दी हुई है, कोई कहीं अलग से नहीं है, तो भी मैं इसको बताऊंगा। और डिस्पर्शन ऑफ लाइट सिर्फ 2 से 3 लाइन में कंप्लीट हो जाता है। ठीक है, इसमें कोई ऐसा मतलब बड़ी बात नहीं है। तो थोड़ा सा उसके लिए थोड़ा सा हम लोग को ये समझ लेना चाहिए, और भी एडिशनल बातें हैं, बहुत सारी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, तो इसको समझ लेते हैं। ठीक है, तो डिस्पर्शन ऑफ लाइट, तो डिस्पर्शन ऑफ लाइट इस वर्ड का जो मीनिंग है इसको मैं अभी आप लोग को नहीं बताऊंगा, तो इसको मैं थोड़े से बस 2-3 मिनट बाद बताऊंगा। इसके पहले आप लोग थोड़ा इसको समझ लीजिए। ठीक है, जो नीचे यहाँ पर थोड़ा सी एडिशनल इन्फॉर्मेशन है इसको थोड़ा सा याद कर लीजिए, लिख लीजिए पेन एंड कॉपी में। ठीक है, now hold the plastic scale in your compass in front of your eyes and see through it while turning it slowly. देखो बोल क्या रहा है कि एक प्लास्टिक की स्केल ले लो, और प्लास्टिक की स्केल आपने सब यूज की होगी, बहुत सारी आती है, तो प्लास्टिक की स्केल लेके और अपने आईज के फ्रंट में रखो और रखने के बाद उसको इधर से उधर आप लोग जब टर्न करोगे तो क्या होता है वो देखो, तो you will see light rays divided into different colours. तो आपको सेवन कलर्स हंड्रेड एंड परसेंट दिखेगा। तो देखो आप जाके स्केल लेके अपने आईज के फ्रंट में रखो तो आपको गारंटीड है कि दिखेगा, मतलब, अ, जो डिफरेंट कलर्स है। Now these colours appear in the following order. पहले वायलेट होता है, फिर इंडिगो, फिर ब्लू, फिर ग्रीन, फिर yellow, orange and red. You now that light is electromagnetic radiation. तो जो लाइट होती है वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन, तो देखो ये कितना बड़ा वर्ड दिख रहा है ना, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन। तो ये क्या होता है इसको समझ लो पहले। तो जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन होता है वो और कुछ नहीं, तो पहले सबसे पहले इसका वर्ड का मीनिंग समझो। इलेक्ट्रो, इलेक्ट्रो यानी कि इलेक्ट्रिसिटी, इलेक्ट्रॉन्स, मैग्नेटिक यानी कि जो मैग्नेट है, ठीक है, यानी कि जो मैग्नेटिक फील्ड है तो वो, और रेडिएशन, रेडिएशन क्या होता है हम लोग को मालूम है ना, एनर्जी ट्रांसपोर्ट करने का एक स्टेप है ये, ठीक है, तो याद रखिए। तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन, तो ये जो लाइट्स होती है ये और कुछ नहीं, यही इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस होते हैं, ठीक है। तो इतना सा आप याद रखिए, यही इसकी, यही लाइट हुई होती है, ठीक है, ये लाइट की रेज होती है, ठीक है, इतना याद रखिए। Now wavelength is an important property of radiation. अगर रेडिएशन हो रहा है तो रेडिएशन क्या है, ये वेवलेंथ होता है, ठीक है। अब देखो ये जो एक मतलब वेवलेंथ है, ये रेडिएशन की एक प्रॉपर्टी है। तो वेवलेंथ, तो वेव और फिर लेंथ, नाइन्थ में आप लोगों ने पढ़ा होगा। तो वेव्स जो होते हैं, साउंड वेव्स पढ़ा होगा, बहुत कुछ वेव्स पढ़ी होगी। तो जो वेव होती है, समझ लो अभी यहाँ पे बस इतना आप, आप लोग याद रखिए कि समझ लो ये एक ऐसा एक वेव है, तो इस वेव का लेंथ कितना है, वही वेवलेंथ होता है, जिसको हम लोग लैम्बडा, ये लैम्बडा बोलते हैं इसको, यहाँ से देखो उल्टा हुआ है तो इससे हम लोग इसको रिप्रेजेंट करते हैं, इसको लैम्बडा बोलते हैं, या फिर कहीं के लाम्बडा, ऐसा जो भी आप प्रोनाउंशिएट करते हो करो तो इसको लैम्बडा बोलते हैं, ठीक है। ऐसे हम लोग, अ, इसको हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं। तो वेवलेंथ इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है किसकी, रेडिएशन की। Now the wavelength of radiation to which our eyes are sensitive is between 400 and 700 N M. N M का मतलब होता है नैनोमीटर, और हम लोग को पता है कि 1 metre is equal to ten raise to minus nine metre होता है, यानी कि सोच लो कितना छोटा है ये, 700 नैनोमीटर, यानी कि ten raise to minus nine, इतना छोटा, माइनस नाइन ना, याद रखिएगा। तो इतना सेंसिटिव होता है ये रेडिएशन, ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन, ये जो स्केल की मतलब जो लाइट्स होती हैं। In this interval radiation of different wavelength appears to have different colours mentioned above. ये सिंपल सा लाइन था, इसमें कुछ समझाने लायक है ही नहीं। The red light has maximum wavelength that is close to 700 nanometre, while, while जो wi-, uh, violet colour होता है, light is has smallest wavelength close to the 400 nanometre. Remember that 1 nanometre is equal to ten raise to minus nine metre, ten raise to power में, हाँ, माइनस नाइन मीटर, यहाँ पर थोड़ा सा मिस्टेक है, ten raise to minus power में, ठीक है। तो देखो ये सब कुछ नहीं, थियोरेटिकल है, ये सब आपको पढ़ लेना चाहिए, बस हो गया, कुछ नहीं। तो 700 नैनोमीटर है, जो वायलेट होता है, वायलेट, वायलेट का जो वेवलेंथ होता है सबसे मतलब स्मॉलेस्ट होता है, और इसका 400 नैनोमीटर होता है।
और मैक्सिमम वेवलेंथ 700 नैनोमीटर का है, ठीक है। तो रिमेंबर दैट, और ये थोड़ा सा याद रख लीजिए आप लोग, एमसीक्यू पॉइंट हो सकता है, ठीक है। तो चलते हैं नेक्स्ट वाली स्लाइड में। ये सब कुछ नहीं, थियरी मतलब थियरी का पार्ट है। अब थोड़ा सा हम लोग एक दो पॉइंट और देख लेते हैं, फिर इसके बाद हम लोग ना डिस्पर्शन ऑफ लाइट का कंसेप्ट समझेंगे। In vacuum the velocity of light rays of a frequencies is different और इज द सेम। तो देखो इसमें बोलने का मतलब क्या है, जो वैक्यूम होता है तो उसमें जो वेलोसिटी ऑफ लाइट है, मतलब जो लाइट की रेज है, तो उसकी फ्रिक्वेंसीज जो होती है वो सेम होती है, इतना याद रखिए आप लोग। और अगर फ्रीक्वेंसी सेम है तो वेलोसिटी क्या होगी, वो भी ऑल फ्रीक्वेंसीज उनकी वेलोसिटी भी क्या होगी, सेम होगी। तो देखो but the velocity of light is in medium depends on the frequencies of light. अब जो वेलोसिटी है वो फ्रीक्वेंसी के, जो लाइट की फ्रीक्वेंसी होती है उसके ऊपर डिपेंड होती है। अब फ्रीक्वेंसी के ऊपर वेलोसिटी डिपेंड है और वेलोसिटी के ऊपर कौन डिपेंड है, जो हमारा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है। तो रिफ्रैक्ट, अगर फ्रीक्वेंसी चेंज हुई तो वेलोसिटी चेंज होगी, अगर वेलोसिटी चेंज हुई तो हमारा जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है एन, वो भी चेंज हो जाएगा, ठीक है। Light and thus different colours travel with the different velocity. और जब अलग-अलग मतलब जो लाइट्स है उनकी फ्रिक्वेंसियाँ अलग-अलग होती हैं तो उनकी वेलोसिटी भी अलग-अलग होगी, और जब उनकी वेलोसिटी अलग-अलग होगी तो उनका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स भी अलग-अलग होगा। तो जब उनका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स अलग-अलग है तो वो जो ट्रेवल करेगी वो डिफरेंट डिफरेंट वेलोसिटी से ट्रेवल करेगी। सिंपल सी बात है। Therefore the refractive index of a medium is different for different colours. इसीलिए जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है वो मीडियम का डिफरेंट होता है डिफरेंट डिफरेंट कलर्स के लिए। Now thus even when white lights enters a single medium like glass, the angles of refraction are different for different colors. ये एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन जो इंसिडेंट, एंगल ऑफ इंसिडेंस है, एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन है, ये सब अलग-अलग होता है, क्योंकि अगर वेलोसिटी ही अलग हो गई किसी भी हर एक लाइट की तो उसका एंगल्स भी जो क्रिएट होगा वो भी अलग होगा। Okay, now so when the white light coming from the sun through air enters any refractive medium, it emerges as a spectrum of seven colours. अब स्पेक्ट्रम ऑफ सेवन कलर्स क्या होता है, बस इसको हम लोग जस्ट अब नेक्स्ट स्लाइड में समझते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो हम लोग देखते हैं सबसे पहले what is dispersion of light. तो सबसे पहले डिस्पर्शन ऑफ लाइट की इस डेफिनेशन को भी पढ़ने से पहले मैं आप लोग को एक बात बता दूं कि जो डिस्पर्शन है इसका मीनिंग होता है सबसे पहले डिस्पर्स। ये जो डिस्पर्स है तो ये एक English वर्ड है और इस English वर्ड का मीनिंग होता है कि सेपरेट होना, अलग होना, ठीक है। तो आप ध्यान से समझिएगा, यहाँ पर एक लाइट है और ये एक लाइट सेपरेट हो गई, एक इस पार्ट में, एक इस पार्ट में। अभी मैंने दो पार्ट में सेपरेट किया, हो सकती है सेवन टाइप्स में सेपरेट हो जाए, ठीक है। तो इसको सेपरेट बोलते हैं। और ये क्या है, लाइट है ना, ठीक है, ये लाइट है ना, तो लाइट का सेपरेट होना ही डिस्पर्शन ऑफ लाइट है। मैं ऐसा सेपरेटिंग द लाइट ऐसा ना बोल के डिस्पर्शन ऑफ लाइट बोल देता हूँ, यानी कि लाइट का सेपरेशन। तो एक सिंगल रे ऑफ लाइट, जो लाइट की एक लाइन होती है वो डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स में सेपरेट हो जाती है। जैसे एक की एक जो रोड है वो एक रोड जा रही है और बाद में सेपरेट हो गई, वैसे ही जस्ट है, तो ये लाइट भी सेपरेट होती है। इसी लाइट के सेपरेशन को डिस्पर्शन ऑफ लाइट बोलते हैं, ठीक है। अब डेफिनेशन लिख पढ़ लेते हैं थोड़ा सा।
The process of separation of light into its component colours while passing through a medium is called the dispersion of light. तो ये सिर्फ जो, अ, डिस्पर्शन ऑफ लाइट है, जो सेपरेशन ऑफ लाइट है, ये सिर्फ तभी होता है कि जब कोई भी लाइट किसी मीडियम से पास हो। मैंने यहाँ पे प्रिज्म बना दिया है, पर अगर कोई भी मीडियम हो सकती है, ग्लास है, कोई भी मीडियम हो, जैसे कि वहाँ पे स्केल थी तो स्केल के मीडियम से जब लाइट पास होती है तभी डिस्पर्शन होता है। तो वैसे ही डिस्पर्शन होता है लाइट का जब किसी मीडियम से वो पास होती है, तो इसी को डिस्पर्शन ऑफ लाइट बोलते हैं। कितना कम कंसेप्ट, कितना छोटा सा कंसेप्ट है ना, ठीक है। अब इसको थोड़ा सा एक डायग्राम से समझ लेते हैं डिस्पर्शन ऑफ लाइट को। देखो थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले यहाँ पर एक क्या बनाए, यहाँ पे मैंने एक ये जो प्रिज्म है ये बनाई है। तो ये प्रिज्म है जो, और यहाँ से सनलाइट, सनलाइट को आप लोग हमेशा याद रखिएगा कि जो सनलाइट होती है वो वाइट लाइट होती है, वाइट इन कलर होता है। तो जैसे ही प्रिज्म का पहला ये रेयरर से डेंसर में जा रही है, रेयरर से जैसे डेंसर में गई तो इसका सेपरेशन हुआ, लाइट सेपरेट होकर सेवन कलर्स में डिवाइड हो गई। देखो सेवन कलर्स में डिवाइड हुई और फिर से यहाँ पर ये आई और यहाँ से फिर से इसका रिफ्लेक्शन हुआ। देखो फिर से इसने अपने एंगल को चेंज किया और फिर से नीचे के डायरेक्शन में आ गई और ये सेवन कलर्स हम लोग को फॉर्म हुए, ठीक है। वो सेवन कलर्स कौन से हैं, यहाँ पे देखो वायलेट, इंडिगो, ब्लू से लेके रेड तक दिया है। तो इस कलर्स को, अ, याद करने का सबसे बेस्ट तरीका है विब जेओर। देखो डाउनवर्ड से अपवर्ड की तरफ जाओ तो विब जेओर ऐसा पढ़ो, या फिर विब गेओर, जो भी आपको पढ़ना है तो याद रखिए विब जेओर। और नीचे से ऊपर तक जाना है आपको, डाउन टू अपवर्ड के लिए जाना है। और ये ग्लास की एक प्रिज्म है, जो प्रिज्म है ये ग्लास की बनी हुई है, ठीक है। तो इतना याद रखिए, याद रखिए। तो याद सोचो सनलाइट में क्या होता है, एक वाइट लाइट है जिसके अंदर सेवन कलर्स छुपे हुए होते हैं, हिडन होते हैं सेवन कलर्स एक सिंगल वाइट लाइट के अंदर। सिर्फ पता कब चलता है, जब उसका डिस्पर्शन होता है, जब किसी मीडियम से हम लोग उसको पास करते हैं, ठीक है। तो ये चीज हमेशा याद रखिएगा, यही होता है डिस्पर्शन ऑफ लाइट। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात यही थी। So thanks for watching New Indian Era, और नेक्स्ट वीडियो मेरी जल्दी आ जाएगी फ्रेंड्स। तो इसके बाद मैं आप लोग को total and internal partial reflection जो भी है इसको अच्छे से बताऊंगा, फिर रेनबो क्रिएशन, और उसके बाद अपना chapter एंड हो जाएगा। तो हमारे नेक्स्ट वीडियो को जल्दी वेट कीजिए, उसका मैं जल्दी उसे अपलोड कर दूंगा। So thanks for watching New Indian Era, please subscribe our channel and share it. Okay, so bye तब तक के लिए।